स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को डी एन आर एल एम से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी दीदी सबसे पहले आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही डी एन आर एल एम में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंचसूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है। स्वयं सहायता समूह के द्वारा रोजगार, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में आजीविका चलने वालों के नुकसान। स्वयं सहायता समूह के द्वारा रोजगार मिलने के अवसर में भी रिश्वत का खेल, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में आजीविका चलाने वालों के नुकसान। सबसे पहले दीदी आइए जानते हैं कि स्वयं सहायता समूह क्या है, स्वयं सहायता समूह कैसे काम करता है, स्वयं सहायता समूह के लाभ क्या हैं, स्वयं सहायता समूह से नुकसान क्या है। इन सभी सवालों के उत्तर के साथ सबसे पहले तो उस बात को हम समझते हैं। दीदी आप सभी को अवगत करा दें कि मेरी वीडियो का जो उद्देश्य है, मेरी वीडियो का उद्देश्य है रिश्वत और घोटाले और रिश्वतखोरी किस तरह से किए जा रहे हैं उसके बारे में बताना, साथ ही अन्य जानकारी शामिल की जाती है। सबसे पहले दीदी जानते हैं कि स्वयं सहायता समूह है क्या, स्वयं सहायता समूह के लाभ क्या हैं। स्वयं सहायता समूह ने ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को रोजगार के बहुत से अवसर प्रदान किए हैं, इस बात को झुटलाया नहीं जा सकता है। स्वयं सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं को समूह में जमा राशि की जमानत मान लो या ऐसे समझते हैं कि कोई महिला समूह की सदस्य है जिसके माध्यम से राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन प्रोग्राम के तहत आर्थिक मदद बहुत ही कम दो प्रतिशत मासिक ब्याज पर मिलती है। लेकिन फरवरी 2021 से यह ब्याज की दर घटाकर एक प्रतिशत कर दी गई है। प्रधानमंत्री आजीविका मिशन प्रोग्राम से लोन लेने के लिए आपको समूह का सदस्य होना जरूरी है। जो पैसा समूह की महिलाओं को दिया जाता है उससे अपने छोटे-मोटे व्यापार को आगे बढ़ा सके। स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हुई महिलाओं को प्रधानमंत्री आजीविका मिशन से छोटी-मोटी नौकरी मिलने में भी सबसे पहला अधिकार दिया गया है।
अगर किसी ग्राम पंचायत में एक ऐसी महिला कर्मचारी की ज़रूरत है जो काम एक महिला आसानी से कर सकती है, शैक्षिक योग्यता के हिसाब से नौकरी भी मिल सकती है। स्वयं सहायता समूह में जुड़ी महिलाओं को बहुत से चांस घर से ही रोजगार करने के लिए मिल रहे हैं। समूह की महिलाएं जो पैसा प्रधानमंत्री ग्रामीण आजीविका मिशन से पैसे अपना व्यापार बढ़ाने के लिए लेती हैं, उस पर एक प्रतिशत का ब्याज लगता है। ब्याज की जमा राशि को सरकार नहीं लेती है दीदी, सरकार सिर्फ अपना पैसा ही लेती है। ब्याज का पैसा समूह के मेंटेनेंस पर खर्च किया जाता है। जीरो पॉइंट पचास प्रतिशत ब्याज जमा कभी आजीविका मिशन के संबंध में कोई अधिकारी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं के बीच जागरूकता के लिए मीटिंग करता है, उनके लिए चाय पानी का खर्च किया जाता है। बाकी के जीरो पॉइंट पचास प्रतिशत में स्वयं सहायता समूह में जो महिलाएं लेखा जोखा करती हैं, रखती हैं, भाग दौड़ करती हैं, उनको दिया जाता है। स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हुई महिलाओं को सरकारी अस्पताल, ब्लॉक ऑफिस, जिला मुख्यालय, तहसील कार्यालय आदि जो भी सरकारी कार्यालय होते हैं, वहाँ पर कैंटीन खोलने का भी अधिकार राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत दिया गया है। स्वयं सहायता समूह की जो महिलाएं समूह का लेखा जोखा रखने का काम करती हैं, उसका मेहनताना पाँच सौ रुपये प्रति माह दिया जाता है। यह मेहनताना सरकार के द्वारा नहीं, जो ब्याज का रुपया जमा होता है उसी से दिया जाता है। ये पैसा ग्राम संगठन में लेखपाल को दिया जाता है। अब दीदी आइए जानते हैं कि स्वयं सहायता समूह किस तरह से काम करता है। स्वयं सहायता समूह के लिए एक समूह में कम से कम दस महिला, अधिकतम संख्या पंद्रह होती है। इस तरह के पांच समूह मिलाकर ग्राम संगठन बनाते हैं। समूह की प्रत्येक महिला स्वयं सहायता समूह के संगठन में दस रुपये प्रति सप्ताह जमा करती है। महीने में चालीस रुपये जमा होते हैं, जो कोई भी महिला कर सकती है। समूह में जमा की गई धनराशि निर्धारित समय पाँच वर्ष में इकट्ठा होकर ब्याज के सहित वापस मिलती है। समूह की कोई भी महिला अगर पाँच साल से अधिक स्वयं सहायता समूह को बनाती है, तो उसको सबके सीनियर होने का अधिकार व पदोन्नति भी होती है। जब पदोन्नति हुई है तो कहीं ना कहीं से आय का साधन भी जुड़ जाता है। एक समूह की सभी महिलाओं को अपनी आवाज़ उठाने का समान अधिकार होता है। समूह में हो रहे किसी भी गलत काम का विरोध कोई भी कर सकता है। समूह की तीन महिलाएँ जिन्हें खुद की इच्छा अनुसार एक पद भी दिया जाता है, अगर वह अपना समय किसी पद के लिए देना चाहती हैं तो वह भी दीदी हो सकता है। इसे हम अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष कहते हैं। इन्हीं तीन महिलाओं के नाम में बैंक बचत खाता खोला जाता है। राष्ट्रीय आजीविका मिशन की राशि उसी खाते में आती है। बैंक से रुपए निकालते समय तीनों महिलाएँ साथ होनी चाहिए। पैसे निकालने का जो भी कारण होता है, समूह के जिस सदस्य का देना होता है, जी हाँ, जिस सदस्य को देना होता है उसका स्पष्ट कारण रजिस्टर मेंटेनेंस करना होता है। जी हाँ, कार्रवाई रजिस्टर पे लिखना होता है। समूह की सभी मेंबर के हस्ताक्षर होते हैं कार्रवाई रजिस्टर पर। इन सभी के बाद भी राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अधिकारी साइन करते हैं रजिस्टर पर, तब बैंक से पैसा निकलता है। समूह जितना अच्छा मेंटेन होता है दीदी और उतना पुराना होता जाता है, उसकी वैल्यू उतनी अधिक बढ़ती जाती है। अब बात करते हैं दीदी स्वयं सहायता समूह में जुड़ी महिलाओं के प्रधानमंत्री आजीविका मिशन के तहत नौकरी में रिश्वत का खेल। स्वयं सहायता समूह को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जोड़ा गया है। जोड़ने के साथ ही रोजगार के अवसर में रिश्वत का खेल शुरू हो गया है। शुरुआत के दिनों में कोई भी छोटी मोटी नौकरी मिल निकलती थी तो स्वयं सहायता समूह की महिला को योग्यता अनुसार दे दी जाती थी। समय के साथ जब महिलाओं को लाभ मिलना शुरू हुआ तो अन्य महिलाएँ भी समूह के नए गठन में शामिल होने लगी। कुछ समय बाद जब कोई भी वैकेंसी स्वयं सहायता समूह की महिला के लिए आरक्षित होने लगी तो समूह की महिलाओं ने अपने अपने की आदत आ गई। नौकरी किसी एक को मिलनी है, लेकिन समूह की प्रत्येक महिला चाहने लगी यह नौकरी मुझे मिल जाए। महिलाओं में अपने अपने होने की सोच ने भर्ती प्रक्रिया पूरी करने वाले अधिकारियों जो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जुड़े थे, उनका फायदा देना शुरू कर दिया।
एक समूह से किसी एक महिला को ही नौकरी मिलनी है, हालाँकि काम सभी को मिलता है। एक साथ सभी दीदियों को नौकरी न देकर एक एक करके दिया जाता है। महिलाओं को इस बात की तसल्ली नहीं होती है कि उसको नौकरी दे दी, मुझे कुछ नहीं मिला। इस सोच से समूह की महिलाओं में आपसी मतभेद के साथ मनमुटाव भी हो जाते हैं। भर्ती प्रक्रिया पूरी करने वाले अधिकारी जब यह देखने लगे एक वैकेंसी के लिए 20 लोग लाइन में लगे हैं, लेकिन काम किसी एक को देना है तो पैसे का खेल शुरू हो गया। समूह की महिलाएँ पैसे भी देने लगी कि मुझे भर्ती करवा दो। जिस महिला का समय पर पैसा पहुँच गया उसको नौकरी मिल गई। योग्यता हो या ना हो, पैसे ने उनको योग्य बना दिया। जो नौकरी किसी बारहवीं पास महिला को मिलने के लिए होती थी, रिश्वतखोरी की वजह से आठवीं पास भी भर्ती होने लगी। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय आजीविका।